Hello guys, once again welcome back to your own YouTube channel. तो आज हम फिर से एमसीक्यू करने जा रहे हैं। 20 IMPORTANT MCQ हम इस वीडियो में करेंगे। तो इससे पहले भी हमने एक और वीडियो अपलोड किया हुआ है ट्वेंटी एमसीक्यू का, IMPORTANT MCQ का jkssb account assistant के लिए। तो अगर आप लोगों ने अभी तक वो नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाके देख सकते हैं। हम वही से क्वेश्चन उठा रहे हैं जो कि हमने कंप्लीट किए हैं, जो जो सेक्शन हमने कंप्लीट किए हैं तो वहाँ से हम क्वेश्चन उठा रहे हैं, इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो जैसे जैसे हम कंप्लीट करते जाएंगे वैसे वैसे हम उन से भी उन जो सेक्शन है वहाँ से भी क्वेश्चन लेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन एक्चुअली हम जब एमसीक्यू करते हैं तो इससे हमें बहुत ही अच्छा और हेल्पफुल रहता है हमें एग्ज़ाम सेंटर में। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमें दिया गया है। सबसे पहला क्वेश्चन है, which among the following committee was appointed by Government of India in 1977 to recommend for improving efficiency of Panchayati Raj Institute. तो क्वेश्चन पूछा गया है कि इसमें आ, कौन सा कमेटी अपॉइंट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 1977 में, जिसने रिकमेंडेड किया था आ, जो improving efficiency of Panchayati Raj Institute है उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए। तो उसकी इफ़िशेंसी को इम्प्रूवमेंट करने के लिए रिकमेंडेड किया गया था। तो वो कौन सा है, ऑप्शन दिया गया है। Option number A question number first का Ashok Mehta committee, option number B आपको दिया गया है Sarkaria committee, option number C आपको दिया गया है Tarkunde committee, and option number D यानी लास्ट बलवंत राय कमेटी। तो इससे पहले आप आंसर करने से पहले आप वीडियो को आंसर को देखने से पहले आप वीडियो को स्टॉप कर लेना और कमेंट बॉक्स में आंसर को कमेंट करना, फिर इसके बाद जाके आप आंसर चेक कर लेना है, ठीक है। उससे आपको याद रहेगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर कौन सा रहेगा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर रहेगा। अशोक मेहता कमेटी था वो आपका अपॉइंट किया गया था, ठीक है, 1977 में for improving efficiency of Panchayati Raj Institute, ठीक है। इसने ये मतलब रिकमेंडेड किया था कि इम्प्रूवमेंट जिस recommended for improving efficiency of Panchayati Raj Institute इसी जो अशोक मेहता कमेटी इसके द्वारा बताया गया था, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं question number second which among the following is an apex body under Panchayati Raj. जो पंचायती राज है उसमें सबसे अपेक्स बॉडी कौन सा, सबसे हाई इस पे पोजीशन पे कौन सा बॉडी रहता है पंचायती राज इंस्टीट्यूट में, ठीक है। तो सबसे इसमें सबसे पहला ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर सेकंड का, पहला ऑप्शन है आपका जिला परिषद, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका दिया गया है पंचायती समिति, ऑप्शन नंबर थर्ड आपको दिया गया है मंडल परिषद एंड ऑप्शन नंबर डी यानी फोर्थ आपको दिया गया है ग्राम सभा। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? क्वेश्चन नंबर सेकंड का आपका सही आंसर रहेगा। फिर इसमें जो अपेक्स बॉडी कौन सा होता है, तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी ज़िला परिषद आपका रहता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ज़िला परिषद। Zila Parishad is an actually an apex body under Panchayati Raj, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड हमें ये तो था हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब हमें आगे बढ़ते हैं question number third. Question number third क्या बात करें तो थर्ड किस बारे में दिया गया है आपका, Supreme Court has made right to free education as the part of which among the following right. तो यह हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन। तो इसमें पूछा गया है कि Supreme Court has made right to freedom, जो right to freedom free education है वो कौन से पार्ट में इसको इंक्लूड किया गया है। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है right to life, option number second आपको right against exploitation, option number third आपको दिया गया है right to freedom of speech and expression and option number fourth आपको दिया गया है कल्चर एंड एजुकेशनल राइट। तो इसका सही आंसर कौन सा रहेगा? क्वेश्चन नंबर थर्ड का आपका ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर रहेगा राइट टू लाइफ। जो सुप्रीम कोर्ट है उसने जो फ्री एजुकेशन है उसको राइट टू लाइफ में आपका इंक्लूड किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड था। आगे बढ़ते हैं question number fourth. Question number fourth हमें दिया गया है the right to constitutional remedy in India is available to whom of the following. किसके लिए अवेलेबल है जो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी है हमारा, तो वो किस के लिए अवेलेबल है? तो इसमें ऑप्शन दिया गया आपको, ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया ओनली सिटीज़न ऑफ इंडिया के लिए है, सिर्फ सिटीज़न ऑफ इंडिया के लिए ही है या constitutional remedy, right to constitutional remedy. या ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया all person in case of infringement of any fundamental right उनके लिए है। या ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया any person for enforcing any of the fundamental right conferred on all persons.
या ऑप्शन नंबर डी आपको दिया गया है नन ऑफ दिस। तो क्वेश्चन नंबर आपका फोर्थ का सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? होप होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा, available to any person of enforcing any of the uh, fundamental right conf, uh, conferred uh, on all person, ठीक है। ये option number C is the right answer of question number fourth. आगे बढ़ते हैं question number fifth. Question number fifth हमें क्या दिया गया है? फॉलोइंग इस या are the elements of sustainable agriculture dash dash dash. जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है उसके एलिमेंट्स कौन से हैं? इसमें से कोई भी हो सकता है या सब हो सकता है या आपका कोई भी हो सकता है इसमें से, इस आर दिया गया है। तो इसमें ऑप्शन आपको दिया गया है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का पहला ऑप्शन है आपका pre permaculture, sorry permaculture. Option number B आपको दिया गया है agro forestry. Option number C आपको दिया है mix farming and option number D all of the above. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है उसके एलिमेंट कौन कौन से, ये पूछा गया इसमें। तो प्री परम परामा कल्चर, परमा कल्चर जो है ये आपका एलिमेंट है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का। Option number B agro forestry, ये भी आपका सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का आपका एलिमेंट होता है। And C option number C आपका है मिक्स फार्मिंग, ये भी आपका एलिमेंट होता है इसमें सस्टेनेबल एग्रीकल्चर में। तो all of the above is the right answer of question number five, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स क्या दिया गया आपको? The United Nation Conference on Sustainable Development is also known as, जो यूनाइटेड नेशन के जो आपका कॉन्फ्रेंस हुआ था ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे, उसको और क्या कहा जाता है? इसमें ऑप्शन दिया गया आपका option number A Rio 2010, Rio 2011 आपका दिया गया option number B, option number C आपको दिया गया है Rio 2012 and option number D आपको दिया गया है रियो 2013। तो आपका सही आंसर कौन सा रहेगा क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स का? जो यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस और कॉन्फ्रेंस ऑन सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसको आपका और क्या कहा जाता है, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा रियो, यानी रियो 2012 भी कहा जाता है इसको, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं question number seven, trial balance is prepared for, ये हमारा अकाउंट सेक्शन से trial balance is prepared for ये पूछा गया है। ए ऑप्शन नंबर ए आपका जर्नल दिया गया है, प्रिपेयर्ड फ्रॉम। ट्रायल बैलेंस जो है वो आप कब बनाते हैं, किस से बनाते हैं, मतलब ठीक है, किस से बनाते हैं ये पूछा गया है, किस से बनाते हैं मतलब उसके बाद बनाते हैं, ठीक है। तो आ, सबसे पहला ऑप्शन आपको दिया गया जर्नल के बाद बनाते हैं, या ऑप्शन नंबर सेकंड आपका लेजर के बाद, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया कैश बुक के बाद, या ऑप्शन नंबर डी आपको बैलेंस शीट के बाद बनाते हैं। हम किसके ज़रिए, किसको देख के बनाते हैं आप, ठीक है, ट्रायल बैलेंस। तो आपका क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर कौन सा रहेगा फिर आपका ऑप्शन नंबर, होप आपने आंसर कर दिया होगा, तो इसका सही आंसर रहेगा आपका option number B, ledger. Ledger से ही आपका ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ये तो था सेवन, आगे बढ़ते हैं question number eight. Question number eight आपको दिया गया है a trial balance shows, trial balance क्या दिखाता है? ए ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है ऑनेस्टी ऑफ अकाउंटेंट्स, जो अकाउंटेंट्स की ऑनेस्टी को दिखाता है, या ऑप्शन नंबर बी आपको दिया एक्यूरेसी ऑफ अकाउंट्स, अकाउंट की एक्यूरेसी को दिखाता है, या ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया है only arithmetic accuracy of account, सिर्फ अर्थमेटिकल एक्यूरेसी को दिखाता है, या ऑप्शन नंबर आपको डी दिया गया है नन ऑफ दिस। तो क्वेश्चन नंबर एट का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा only arithmetical accuracy of accounts, ये ट्रायल बैलेंस दिखाता है, ठीक है। तो ये तो था क्वेश्चन नंबर एट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। Question number nine, a trial balance contains the balance of, जो ट्रायल बैलेंस है उसमें कौन कौन से बैलेंस कंटेन होते हैं, ठीक है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया only personal and real accounts के बैलेंस होते हैं, या आपका ऑप्शन नंबर बी दिया गया only real and nominal accounts के बैलेंस होते हैं, या ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया only nominal and personal accounts के होते हैं, या नहीं तो ऑप्शन नंबर आपको डी दिया गया ऑल अकाउंट्स, हर किसी अकाउंट का होता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? तो इसमें तो trial balance contains the balance of, इसमें सारे अकाउंट्स के रहते हैं, ठीक है, ऑल अकाउंट्स रहेंगे। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन आपको दिया गया dash is the most widely used method of trial balance in practice, ये हमने किए हुए हैं। तो कौन सा ये मेथड का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं ट्रायल बैलेंस प्रैक्टिस में, जो आपका सबसे ज़्यादातर कौन सा मेथड का इस्तेमाल करते हैं ये पूछा गया है ट्रायल बैलेंस के। तो ऑप्शन आपको दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपका टोटल मेथड, एक टोटल मेथड होता है उसका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, या बी आपका दिया गया है balancing method, option number C आपको दिया गया है टोटल गम बैलेंस मेथड, या option number D none of this, इनमें से कोई नहीं है। तो इसमें से आपका सही आंसर कौन सा रहे, कौन सा रहेगा क्वेश्चन नंबर टेन का? तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर आपका बी रहेगा। बैलेंस मेथड का ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं और ये मोस्टली ज़्यादातर यूज्ड मेथड माना जाता है ट्रायल बैलेंस इसमें मेथड्स में, तो बैलेंस मेथड का ही इस्तेमाल करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आपका सही आंसर रहेगा option number B, balance method is mostly widely use method of trial balance in practice, ठीक है।
<clears throat> तो आगे बढ़ ये आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। इलेवन दिया गया है हमें the last king of Gonanda dynasty was. तो लास्ट जो गोनंदा डायनेस्टी था उसका लास्ट किंग कौन है, कौन था ये पूछा गया है। तो आपको ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है Jivita Gupta, and option number B आपको दिया गया है प्रतापादित्यास, या ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया है Lalitaditya, and option number D आपको दिया गया है बालदित्य, ठीक है। तो होप आप लोगों को आंसर आया होगा इसका। क्वेश्चन नंबर इलेवन का, इलेवन का सही आंसर और कौन सा रहेगा फिर? तो इसका सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी बालदित्य। बालदित्य जो था ना वो लास्ट किंग था जो गोनंदा डायनेस्टी है उनका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की ओर। ट्वेल्व दिया गया है हमें, who was called the first Muslim saint of Kashmir. किसको फर्स्ट मुस्लिम सेंट कश्मीर का कहा जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ऑप्शन आपको दिया गया है, सबसे पहला ऑप्शन आपको दिया गया है नू नूरुद्दीन नूरानी, Nurul Din Nurani. Option number B आपको दिया गया Baba Ghulam Shah, and option number C आपको दिया गया है Jalaluddin Rumi, and option number D आपको दिया गया है पीर बाबा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? सबसे पहला मुस्लिम सेंट कश्मीर का कौन, किसको माना जाता है? नूरुद्दीन नूरानी को माना जाता है। तो option number A is the right answer of question number twelve, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं question number thirteen. The phrase equality before law used in article fourteen of Indian constitution has been borrowed from, ये कहाँ से लाया गया था? ये जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वलिटी बिफोर लॉ है ना, जो हमारे आर्टिकल फोर्टीन में, ये हमने जो इंडियन जो फंडामेंटल राइट्स जब हमने पढ़े थे वहाँ पर हमने ये इसके बारे में पढ़ा था। तो इक्वलिटी बिफोर लॉ कहाँ से लाया था? ऑप्शन दिया गया, ऑप्शन पहला यूएसए, ऑप्शन नंबर सेकंड आपका जर्मनी, ऑप्शन नंबर थर्ड आपको दिया गया Britain, and option number fourth आपको दिया गया है ग्रीस। तो होप आप लोगों का आंसर आ गया होगा इसका। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर? ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा ब्रिटेन। ब्रिटेन से आपने इक्वलिटी बिफोर लॉ लाया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number fourteen, which is the full form of computer. Computer का फुल फॉर्म क्या है ये पूछा गया है। तो uh, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। तो ऑप्शन दिया गया है, सबसे पहला ऑप्शन है commonly open machine particularly use for trade and educational research, या ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया commonly oriented machine publicly use for trade and educational research, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया commonly oriented machine particularly use for trade and educational research. And option number आपको डी दिया गया है commonly owned machine publicly use for traffic and e commerce research. तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? तो कंप्यूटर का फुल फॉर्म कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा, commonly oriented machine particularly use for trade and educational research. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं question number fifteen. Which of the following is uh, not part of uh, sustainable development goal या S D G? Sustainable development goal के कौन से, इसमें से कौन से uh, कौन सा आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का पार्ट नहीं है, ये पूछा गया है। तो सबसे पहला ऑप्शन दिया गया है access to sustainable energy for all. Option number B आपको दिया गया है availability of water and sanitation for all. And option number C आपको दिया गया है provision of internet service for all. And option number D आपको दिया गया है promotion of decent job for all. तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा फिर इसमें से? तो सबसे पहले जो access to sustainable energy for all है, ये तो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में था, इंक्लूड था, ये हमने पढ़ा हुआ है, हमने जब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पढ़े थे तो उसी में पढ़ा था। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए तो आपका था, ऑप्शन नंबर बी आपका दिया गया है availability of availability of water and sanitation for all, ये भी आपका है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में। ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया है provision of internet service for all, ये आपका नहीं था। ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर डी आपको दिया गया promotion of decent job for all, ये भी था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। ठीक है, <clears throat> आगे बढ़ते हैं question number sixteen. The chairman of the district planning shall be nominated by whom? जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग का जो चेयरमैन होता है उसको कौन नॉमिनेट करता है, ये पूछा गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में। तो ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया गवर्नमेंट, ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया मजिस्ट्रेट, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया पंच sarpanch and option number D आपको दिया गया सेक्रेटरी। ठीक है, तो सेक्रेटरी आपका नहीं है, तो आपको सही आंसर कौन सा रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का? हो आप ने आंसर कर दिया होगा, तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी गवर्नमेंट। गवर्नमेंट के द्वारा आपका जो प्लानिंग, जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग चेयरमैन है उसको नॉमिनेट किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, ये तो था सिक्सटीन, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। हल्का panchayat constitute under which section of act? कौन से एक्ट के अंदर में आपका जो हल्का पंचायत है उसको कंस्टिट्यूट करते हैं, फॉल वो कौन से एक्ट के अंदर फॉल करता है ये जो हल्का पंचायत आपका? तो ऑप्शन नंबर ए दिया गया फोर्थ, ऑप्शन नंबर बी आपका फाइव, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया six and option number D दिया गया आपको सेवन। तो कौन से एक्ट के अंदर आता है आपका? फोर्थ के आता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए।
Fourth halqa panchayat constitute under the fourth section of the act ठीक है? आगे बढ़ते हैं question number eighteen who can be elected by the panch of halqa panchayat? तो जो पंच है हल्का पंचायत, उसको कौन इलेक्ट करता है? तो ये पूछा गया क्वेश्चन नंबर एटीन में। तो ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया है सेक्रेटरी ऑप्शन नंबर बी दिया गया आपको एडमिनिस्ट्रेटर ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया magistrate and option number D आपको दिया गया नायब सरपंच। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का सही आंसर आपका क्या रहेगा? फिर आप कौन इलेक्ट करते हैं इसको? नायब सरपंच, ठीक है? नायब सरपंच इलेक्टेड जो पंच होते हैं ऑफ़ हल्का पंचायत, उसको, ठीक है? आगे बढ़ते हैं question number nineteen balance sheet is a statement of जो बैलेंस शीट होता है वो स्टेटमेंट होता है कि किसके बारे में स्टेटमेंट होता है, ठीक है? ऑप्शन दिया गया ऑप्शन नंबर ए आपको दिया गया एसेट ऑप्शन नंबर बी आपको दिया गया लायबिलिटीज ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया capital and option number D आपको दिया गया ऑल ऑफ़ द अबव. तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आपका सही आंसर कौन सा रहेगा? होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो इसका रहेगा आपका जो बैलेंस शीट में उसमें एसेट के बारे में भी होता है, लायबिलिटी के बारे में होता है, कैपिटल के बारे में भी होता है, तो ऑल ऑफ़ द अबव, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है ये, बैलेंस शीट आर प्रिपेयर्ड कब बनाया जाता है? जो बैलेंस शीट है वो पूछा गया है, तो मंथ मंथली बेस पे बनाया जाता है option number A. Option number B आपको दिया डेली बेस पे बनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी आपको दिया गया annually and option number D आपको दिया गया वीकली। तो जो बैलेंस शीट है वो प्रिपेयर किया जाता है कब? तो होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो इसका आंसर सही रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी आपका सही रहेगा, एनुअली प्रिपेयर किया जाता है उसको, ठीक है, बैलेंस शीट को। तो होप आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care, have a nice day.